Lok Sabha चुनाव से पहले Aam Aadmi Party के नेता Court के चक्कर लगा रहे हैं कि जी हमें bail दे दीजिए। सत्ता में आने से पहले दूसरों पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाने वाली पार्टी के नेता अब खुद ही भ्रष्टाचार में सने नजर आते हैं। Court भी उनके कांड को देखकर हैरान है। ED लगातार आपके नेताओं के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। Manish Sisodia, Sanjay Singh और सत्येंद्र जैन के बाद अब Kejriwal की बारी है, लेकिन गिरफ्तारी से बचने के लिए Kejriwal खूब तिगरम भिरा रहे हैं, लेकिन उनकी दाल नहीं गल रही है। दिल्ली के CM Arvind Kejriwal High Court पहुंचे थे ED के समन को चुनौती देने के लिए। Kejriwal गए थे Court छब्बे जी बनने, लेकिन Court ने Kejriwal को दुबे जी बनाकर लौटा दिया है। Kejriwal को Court ने ऐसा हरकाया है कि Kejriwal मन ही मन सोच रहे होंगे कि कहीं इस बार की होली सिसोदिया, Sanjay Singh और सत्येंद्र जैन के साथ जेल में ही न बीते। Kejriwal अब सोच रहे होंगे कि इससे अच्छा तो ED के सामने पेश ही हो जाते तो बेहतर होता। Kejriwal ने जो शराब के नाम पर कथित भ्रष्टाचार किया था, उसकी पोल अब धीरे-धीरे खुलने लगी है। साथ ही Kejriwal को अब Court से भी फटकार पड़नी शुरू हो गई है। इस बार भी ऐसा ही हुआ है। क्या है खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal ने शराब नीति मामले में ED के जरिए बार-बार समन भेजे जाने को लेकर दिल्ली High Court में याचिका दायर की और गिरफ्तारी से राहत मांगी, लेकिन Court ने उन्हें झटका देते हुए गिरफ्तारी से राहत नहीं दी। Kejriwal की पैरवी करते हुए सीनियर एडवोकेट अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि ED के सभी समन कानूनी प्रक्रिया और प्रावधानों के अनुसार नहीं है। वहीं Kejriwal के वकील सिंघवी ने गिरफ्तारी से प्रोटेक्शन की मांग भी की। सिंघवी ने कहा कि पॉलिटिकल पार्टी को पीएमएलए एक्ट से परिभाषित नहीं किया गया है। सिंघवी ने दिल्ली High Court से नोटिस जारी करने की मांग की है और कहा है कि इस मामले में ED से जवाब मांगा जाए, लेकिन Court ने Kejriwal के वकील से पूछा है कि आप ED के सामने पेश क्यों नहीं होते, आप देश के नागरिक हैं, समन सिर्फ नाम के लिए है। High Court ने Kejriwal से कहा कि पहले आप देश के नागरिक हैं, पेश होंगे तो पता चलेगा कि ED क्या करती है। High Court ने कहा कि समन Kejriwal के नाम है, ऐसे में Kejriwal को Court के सामने जाना चाहिए। इस पर Kejriwal के वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि आपके नेता Manish Sisodia और Sanjay Singh को ED गिरफ्तार कर चुकी है। ED Kejriwal को भी गिरफ्तार कर सकती है, वे भाग नहीं रहे हैं, लेकिन अगर उन्हें सुरक्षा मिली तो वो पेश हो जाएंगे। वहीं Aam Aadmi Party के राज्यसभा सांसद संदीप पाठक ने कहा है कि ED के किसी समन पर Kejriwal नहीं जाएंगे। संदीप पाठक ने दावा करते हुए कहा कि अगर दिल्ली के मुख्यमंत्री और पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी होती है तो सुनामी आ जाएगी और बीजेपी का पूरा गणित फेल हो जाएगा। उन्होंने कहा कि बीजेपी का मुख्य मकसद यही है कि कुछ भी करके सीएम Kejriwal को इस चुनाव से बाहर किया जाए, इसलिए पिछले कई महीने से इसकी प्लानिंग की जा रही है, षड्यंत्र रचे जा रहे हैं। आपका कहना है कि ED के समन बीजेपी दफ्तर के ऑर्डर पर भेजे जाते हैं, लेकिन Court से आपके नेताओं को जमानत क्यों नहीं मिल रही है, इस पर आपके नेता कुछ नहीं कहते हैं। अभिषेक मनु सिंघवी जैसे बड़े वकील भी आपके नेताओं को जमानत नहीं दिला पा रहे हैं। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।